जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर आपके अपने YouTube channel Ahamad Technology पे। उत्तर प्रदेश में लगातार तीन वैकेंसियां आई हैं। पहले यूपी पुलिस सिविल की जो वैकेंसी आई है कांस्टेबल की, उसके बाद UP Si and ASI की आई थी कल, और आज Radio Operator की आई है। ठीक है, तो इनमें सभी में O LEVEL मांगा गया है। जो पहली आपकी यूपी पुलिस की है जिसमें 60,244 पोस्ट हैं, उसमें O LEVEL कंपलसरी नहीं है, लेकिन वहाँ पर भी प्रेफरेंस का मामला है। लेकिन Si/ASI और Radio Operator में O LEVEL कंपलसरी है या O LEVEL के समकक्ष कोई कोर्स आपके पास होना चाहिए। लेकिन मेरे हिसाब से सबसे अच्छा कोर्स और सबसे ईजी कोर्स जो है वो O LEVEL ही है, और ज़्यादातर बच्चों के पास O LEVEL नहीं होता है, इसीलिए वो फॉर्म फिल नहीं कर पाते हैं। इसीलिए मैं आपसे कहता हूँ कि अगर आप ट्वेल्थ पास हैं, आपने ट्वेल्थ कर ली है, तो O LEVEL को करने में देरी नहीं करनी चाहिए। अगर आप कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं तो कंपटीशन की तैयारी के साथ साथ ही आप O LEVEL कर सकते हैं। इतना हार्ड कोर्स नहीं है, चार पेपर होते हैं, चार प्रैक्टिकल होते हैं, और इसमें एक प्रोजेक्ट सबमिट होता है। प्रोजेक्ट सबमिट हम कर देते हैं और आपको बस अपने पेपर पास करने हैं। दूसरी सबसे बड़ी बात यह है, जब से नोटिफिकेशन आउट हुए हैं Radio Operator के और Si/ASI के, तो मेरे पास बहुत से बच्चों के मैसेज आ रहे हैं कि सर प्लीज़ सर्टिफिकेट दिलवा दीजिए कहीं से, कितने भी पैसे ले लीजिए आप, आपको जितने पैसे चाहिए आप ले लीजिए, लेकिन हमें O LEVEL का सर्टिफिकेट दिलवा दीजिए कहीं से। देखिए, आप O LEVEL का सर्टिफिकेट नहीं लीजिए कहीं से भी, क्योंकि जो O LEVEL का सर्टिफिकेट है वो आपको कोई भी आदमी ऐसे नहीं दे सकता या कोई भी इंस्टीट्यूट आपको नहीं दे सकता, क्योंकि इसका जो सर्टिफिकेट है वो NIELIT के द्वारा ही जारी किया जाता है। और अगर कोई आदमी आपको ऐसा मिलता है जो कहता है कि हम आपको सर्टिफिकेट दे देंगे O LEVEL का, पंद्रह हज़ार बीस हज़ार रुपये दीजिए, बहुत सारे नमूने हैं ऐसे इंडिया में जो कहेंगे आपसे ये बात, लेकिन मैं आपको सही इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ, किसी के भी चक्कर में मत आना, पैसे फंस जाएंगे आपके। और अगर कोई फर्जी सर्टिफिकेट आपको दे भी दिया, एडिट करके दे देते हैं बहुत से लोग, आपका फ़ोटो लगा देंगे, आपका रोल नंबर नाम वगैरह लिख के लो सर्टिफिकेट, लेकिन जब वो वहाँ पर स्कैन होगा उस पर बार कोड होता है एक, अगर वो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के टाइम पे चेक हो गया तो आप पे केस भी हो सकता है। इसीलिए इन धांधलियों में ना पड़ें, इन फर्जीवाड़े में ना पड़ें, आप ओरिजिनल कोर्स करें जो आपका है। ठीक है, दूसरी चीज़ ये है, जो बच्चे अप्लाई करना चाहते हैं Radio Operator की पोस्ट में, जो ग्रेड ए की है या Si/ASI में Sub Inspector assistant Sub Inspector में, तो उसमें कौन-कौन से कोर्स हैं, एलिजिबल हैं, समकक्ष हैं, वो उसकी वीडियो बना दी थी, वहाँ से देख लेना। लेकिन जो O LEVEL कर रहे हैं उनकी क्या क्वेरी आ रही है वो बता दूँ। पहला तो डाउट यही है कि सर हमारा O LEVEL तो पास हो गया लेकिन सर्टिफिकेट अभी तक नहीं आया है। देखिए, अगर आपका O LEVEL पास हो गया है और आपका सर्टिफिकेट नहीं आया है तो थोड़ा सा 10-15 दिन का, 10 दिन का कम से कम वेट कर लीजिए, क्योंकि इसके तो फॉर्म है वो 7 तारीख से तो फॉर्म ही खुलेंगे, ठीक है, और इसके 28 जनवरी लास्ट डेट होगी, तो इतने आपका सर्टिफिकेट आ जाएगा, आपको प्रॉब्लम नहीं है, आप अपना इसमें अप्लाई कर पाएंगे, आपको बिल्कुल भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। जिन बच्चों के चारों एग्जाम और चारों प्रैक्टिकल और प्रोजेक्ट उनका सबमिट है, ध्यान से मेरी बातों को सुने, अगर आपके चारों एग्जाम पास हैं और आपने अपना प्रोजेक्ट अभी तक सबमिट नहीं किया है तो प्लीज़ सबमिट कर लीजिए, क्योंकि तभी आपका सर्टिफिकेट आएगा। जो बच्चे एग्ज़ाम पास करने के बाद प्रोजेक्ट सबमिट नहीं करते हैं, पूरी ज़िंदगी आपका सर्टिफिकेट नहीं आ सकता, इसकी गारंटी लेता हूं। और 5 साल तक अगर आपने अपना प्रोजेक्ट सबमिट नहीं किया तो आपका रजिस्ट्रेशन भी एक्सपायर हो जाएगा, फिर आपको उसकी वैलिडिटी बढ़वानी पड़ेगी, नेलेट के ऑफिस के धक्के खाने पड़ेंगे, इसलिए अभी अपना प्रोजेक्ट सबमिट करवा लीजिए। दूसरी चीज़, हमारे 3 पेपर पास हैं, हमारे 2 पेपर पास हैं, हमारा 1 पेपर पास है। आपके कितने भी पेपर पास हों आपका सर्टिफिकेट नहीं आएगा जब तक आपके चारों एग्जाम और चारों प्रैक्टिकल पास नहीं होंगे। ध्यान से बात को सुनिए, क्योंकि इसमें प्रमाण पत्र मांगा गया है। ऐसे तो लाखों बच्चे O LEVEL कर रहे हैं जिनके दो-दो एग्जाम पास है, तीन-तीन एग्जाम पास है, फिर तो वो सभी एलिजिबल हो जाएंगे। तो बच्चे इसमें आप एलिजिबल नहीं हो अगर आपके 3 पेपर पास है या आपके 2 पेपर पास है, ठीक है। तीसरा, हमारा प्रोजेक्ट सबमिट नहीं है। अगर चारों एग्जाम पास हो चुके हैं और प्रोजेक्ट सबमिट नहीं है तो प्रोजेक्ट सबमिट करवा लो, इतने आपका सर्टिफिकेट आ जाएगा अगर आप आजकल में भी अपना प्रोजेक्ट सबमिट करवाते हैं तो, ठीक है। तो आपको तो फिर टेंशन की ज़रूरत है ही नहीं, टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपके एग्जाम पास हैं तो प्रोजेक्ट सबमिट करवा लो, हम कर देंगे। व्हाट्सअप नंबर है 8505848968, इस पर मैसेज करोगे आपका प्रोजेक्ट भी सबमिट हम कर देंगे, ठीक है। और कोई आपके मन में डाउट हो, कोई और आपके मन में, अ, चल रहा हो डाउट, तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, व्हाट्सअप पे पूछ सकते हैं। व्हाट्सअप पे मैसेज करके कॉल कोई नहीं करेगा, क्योंकि, अ, कॉल करोगे तो बहुत परेशानी होती है, बहुत बच्चे फ़ोन करते हैं, तो हालांकि हम फ़ोन उठा के जवाब देते हैं, लेकिन आप मैसेज करोगे व्हाट्सअप पे तो वहाँ पे रिप्लाई मिल जाएगा, परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। और बहुत ही मौके हैं आपके पास जॉब लेने के, योगी जी ने खुली छूट कर रखी है, धड़ाधड़ वैकेंसी आ रही है, दिन पर दिन वैकेंसी आ रही है। और अब भी नौकरी नहीं लगी तो फिर फ़ायदा क्या O LEVEL करने का भी आपका। अब इसमें तो देखिए 12th ही मांगा गया है Radio Operator, Operator में, 12th पास होना चाहिए, मैथ होना चाहिए और O LEVEL कर रखा हो, बस ये Eligibility है। 930 पोस्ट है, सिलेक्शन आराम से हो जाएगा अगर मेहनत कर रखी होगी तो, और मेहनत करोगे तो। तो ये बस इतना ही कहेंगे कि 12th पास कोई भी बच्चा O LEVEL course कर सकता है, किसी के चक्कर में मत आना, पैसे कहीं फंस जाएंगे तो फिर बाद में परेशानी उठानी पड़ेगी आपको ही, मुझे कुछ भी प्रॉब्लम नहीं होगी, ठीक है। चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा प्लीज़ सभी बच्चे, और इसी तरह की सही इन्फॉर्मेशन के लिए, सच जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस जरूर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।